Hello everyone, botany student YouTube channel में आप सभी का स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे animal and plant viral vectors की। Animal and plant viruses which cause infections in animal and plant has been manipulated in such a way that they can be utilized to introduce foreign gene into eukaryotic cells. जो हमारे Animal और plant viruses होते हैं जो कि plant और Animal में इन्फेक्शन कॉज करते हैं, उनको इस तरीके से मैनिपुलेट किया जाता है ताकि हम उनका यूज़ कर सकें इंट्रोड्यूस करने के लिए foreign gene in eukaryotic cells. ठीक है, तो सबसे पहले हम जो है plant वायरस की बात करते हैं। और soil inhibiting plant bacterium Agrobacterium tumefaciens, a pathogenic disease causing antigen of several dicot plant. जो हमारा Agrobacterium tumefaciens है वो एक पैथोजन है, ठीक है, डिजीज कॉजिंग एजेंट है। ठीक है, ये जो है डिजीज कॉजिंग एजेंट है, मीन एक पैथोजन है सेवरल डाइकोट plant के लिए। ठीक है, डाइकोट plant के लिए वो है और ये एबल है to transfer piece of DNA known as tDNA। ठीक है, एग्रोबैक्टीरियम एक पैथोजन है जो कि डाइकोट plant में एबल है transfer a piece of DNA, DNA के पीस को ट्रांसफर करने में, जिसको बोलते हैं हम टी डीएनए। ठीक है, टी डीएनए जो है हमारा वो कॉज करता है ट्यूमर। ठीक है, जो हमारा टी डीएनए है वो कॉजेस ट्यूमर्स। ट्यूमर को हम और बोलते हैं क्राउन सेल, क्राउन गाल्स। ठीक है, tumour formation is include by Ti plasmid. अब जो ट्यूमर की फॉर, फॉर्मेशन है वो इंड्यूस्ड करती है बाय Ti plasmid.
द्वारा जो है ट्यूमर फॉर्मेशन को इंड्यूस करते हैं हम, ठीक है। T I for tumour, T for tumour, I for inducing. As gene transfer <clears throat> occur without human effort, the bacterium is called natural genetic engineer. अब जो हमारा Ti plasmid है इसमें विदाउट ह्यूमन, मतलब ह्यूमन का कोई रोल नहीं होगा, उनके बिना ही इसमें जो जीन्स हैं वो ट्रांसफर हो रही हैं, तो इसलिए इसको natural genetic engineer बोलते हैं ऑफ प्लांट, ठीक है। उसके बाद ये जो हमारा ट्यूमर है, tumour including Agrobacterium tumefaciens has been modified into cloning vector which is not pathogenic to plants. जो हमारा Ti plasmid है जिसमें हमने एग्रोबैक्टीरियम का यूज किया गया है, ठीक है, उसको मॉडिफाई किया गया clonning vector के रूप में, ठीक है, जो कि पैथोजेनिक नहीं है, मतलब कि डिजीज कॉजिंग एजेंट नहीं है कुछ plants में, ठीक है। However, it is still able to use the procedure to deliver gene of an of our interest into various plants. इसलिए हम tumour including Ti plasmid को यूज करते हैं अपने इंटरेस्ट का जीन को बनाने के लिए, ठीक है। उसके बाद हम बात करते हैं Animal की, ठीक है, Animal वायरस की। तो हमारे पास आता है Animal viruses में रिट्रोवायरस, सिमिलरली रिट्रोवायरस, ठीक है। रिट्रोवायरस जो है ये कोज करता है ल्यूकोसिस और sarcoma type of cancer, sarcoma type of cancer को ये कोज करता है in mammal including human are able to change normal cell into cancerous cells.
ये जो है रिट्रोवायरस जो है एनिमल्स और ह्यूमंस में जो है एबल है चेंज करने के लिए नॉर्मल सेल को। ये जो रिट्रोवायरस है ये नॉर्मल सेल को कैंसरस सेल में कन्वर्ट कर देता है, ठीक है। ये जो रिट्रोवायरस है ये कैरी करता है desirable gene into animal cells. जो रिट्रोवायरस है हमें जो अपने इंटरेस्ट का जीन चाहिए, ठीक है, डिजायरेबल जीन को हम कैरी कर सकते हैं retroviruses से। इसकी थोड़ी सी मॉडिफिकेशन कर सक करके हम इसको अपने इंटरेस्ट का जीन बना के एनिमल या ह्यूमंस में कैरी कर सकते हैं, ठीक है। Thus, once a gene or DNA fragment is joined to suitable vector, it is transferred into a bacteria. जब एक जीन या कोई डीएनए का फ्रैगमेंट ज्वाइंट होगा सुटेबल vector से, ठीक है, तो वो किसमें ट्रांसफर हो जाएगा? It is transfer to bacteria. अब ये जो है बैक्टीरिया में ट्रांसफर हो जाएगा। बैक्टीरियल, प्लांट और animal host where it undergo multiplication, ठीक है। अब हमारे पास कुछ और Animals और plant viruses के नाम हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे एनिमल्स के एग्जाम्पल की बात करते हैं, तो हमारे उसमें है एडिनो वायरसेस जो कि मैमल्स को होता है, ठीक है, पैपिलोमा वायरस, रिट्रोवायरस, vectors, ठीक है। ये कॉमनली यूज्ड होते हैं Gene cloning इन मैमल। उसके बाद हम plants की बात करें तो plants के एग्जाम्पल है हमारे पास cauliflower mosaic virus, tobacco mosaic virus and gemini virus. ये यूज होते हैं plants में, ठीक है। इसके साथ हमारा ये animal and plant viral bacterial topic complete होता है। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.